मशीनों ने हमारी राहें भले ही आसान कर दी हों, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि वो हमारी जान पर भारी पड़ जाती है। अब Lift को ही देख लीजिए। बहुमंजिला इमारतों में अगर तीसरे या चौथे माले पर जाना हो तो Lift ही बेहतर होती है, क्योंकि अगर Lift ना हो तो ऊपर चढ़ने में इंसान की हालत ही खराब हो जाए। ऐसे में Lift बड़े काम की चीज़ है, लेकिन कभी-कभी ये Lift लोगों के लिए खतरनाक भी साबित हो जाती है। अब इन तस्वीरों को ही देख लीजिए, क्योंकि ये तस्वीरें खौफ पैदा कर रही हैं। इस वीडियो को देखकर आपकी रूह भी कांप जाएगी। ये तस्वीरें किसी अस्पताल की Lift की हैं। हालांकि ये कहां की हैं इसका पता अभी तक नहीं चल पाया है, लेकिन सोशल मीडिया पर वायरल हुए इस वीडियो ने हैरान कर दिया है। दरअसल इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कुछ सेकंड पहले सब कुछ ठीक ठाक था। एक मरीज स्ट्रेचर पर बेहोशी की हालत में लेटा हुआ था और दो अस्पताल कर्मचारी उसे Lift से कहीं ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले एक कर्मचारी Lift को खोलता है और धीरे धीरे मरीज को Lift के अंदर ले जाना शुरू करता है, लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसकी कल्पना शायद उन कर्मचारियों ने ना की हो। एक सेकंड के अंदर ही Lift बिना गेट बंद किए नीचे की तरफ बढ़ने लगती है। बस फिर क्या, दोनों कर्मचारियों के हाथ पांव फूल जाते हैं, वो चिल्लाने चीखने लगते हैं, लेकिन Lift नीचे की ओर खिसकने लगती है। दोनों कर्मचारियों के शोर मचाने पर आसपास के लोग वहां इकट्ठा हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कि मरीज के साथ साथ एक अस्पताल कर्मचारी भी Lift के अंदर फंस जाता है, जबकि मरीज का आधा ही शरीर Lift में घुसा था कि बिना दरवाजा बंद हुए ही Lift अचानक से नीचे की तरफ बढ़ने लगी। ऐसे में अस्पताल कर्मचारी घबरा जाते हैं और मरीज को Lift के अंदर ही छोड़ देते हैं। इस हादसे में मरीज के साथ क्या हुआ इसके बारे में तो कोई जानकारी नहीं मिली है, लेकिन वीडियो देखने से तो लग ही रहा है कि मरीज के साथ कोई गंभीर हादसा नहीं हुआ होगा। मैं 17 सेकंड का ये वीडियो देखकर तो कोई भी कांप जाएगा। ऐसे में आपको भी सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप भी Lift इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा चौकन्ने हो जाइए, कहीं आपके साथ ही ऐसी दुर्घटना ना हो जाए। सबसे अहम बात यह कि Lift का रखरखाव और वक्त पर सर्विसिंग सबसे ज़रूरी है। इसके बिना Lift खतरे से कम नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.